दोस्तों सनातन संस्क्रिती के अनुसार केले के पेर को बहुत सुब माना गया है तुलसी के पेर के बाद सबसे जधा सुब केले के पेर को ही माना गया है लेकिन ये बहुत महत्पुन विशा है कि केले के पेर को आप किस दिसा में लगाएं कैसे उसको लगाएं जिससे आपको फाइदा हो सकता है केले का पेर घर में लगाना सुभ होता है या सुभ इसके बारे में हम जानेंगे तो केले का पेर लगाना घर में बहुत ही सुभ होता है बहुत ही सुभ संकेत दिने वाला होता है बहुत सारी समस्यों को टालने वाला होता है क्योंकि सनातन संस्कृति के अन अगर हम बात करें इसके लाव की तो धन के मामलों में बहुत ज़्यादा लाव पूर्ण होता है केले का पेर जैसे कि आप जानते हैं कि प्रशपती देव यानि ब्रसपती देव की लिए बहुत ही सुभ होता है प्रशपती की जो लोग पूजा करते हैं गुरुवार का वरत लिए केले का पेर केले के पत्ते बहुत ज़्यादा सुभ होते हैं तो उसी से ब्रशपती देव की करपा बरस्ती है और जिसे उनके धन लाव होते हैं धन की वर्शा होती है उनके घर पे धन का बहुत सारे शोत बनते हैं अगर के पेर के लगाने की जो लाव होते हैं उसके दिक्कतों में उनके स्वास संबंदी दिक्कतों में सुधार मिलता है केले के पेर लगाने से प्रस्पति ग्रास जो उनके उपर रहता है वो कटता है और जिससे उनके पूरे परिवार को स्वास संबंदी दिक्कोतों से चुटकारा मिलता है अगर परिवार में किसी भी ऐसे स पूर्व पूर्व दिसा में आपको लगाना चाहिए, किसी अने दिसा में बिल्कुल नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि इसके नकरात्मक परिणाम आपको देखने पर सकते हैं तो हमेशा उत्तर पूर्व या पूर्व दिसा में लगाएं धन लाव और स्वास्त लाव के लिए धन लाव और स्वास्त लाव पूरे पड़िवार को मिलता है केले के पेर को सही रिसा में लगाने से और केले के पेर की नियमित पूजा पाट करने से